अस्सलामुअलैकुम। तो आज हम लोग जा रहे हैं Mapro Garden. ये पंचगनी से आधा पौने घंटे का रास्ता है। तो अभी हम लोग वहाँ जा रहे हैं, वो भी बहुत खूबसूरत जगह है। तो बच्चे और हस्बैंड नीचे उतर चुके हैं, अभी मैं भी जा रही हूँ। और ये साथ में ननन लोग हैं मेरे। तो हम लोग सब लोग जा रहे हैं Mapro Garden. और भी दो जने पर वो लोग बिज़ी थे, इस वजह से वो लोग नहीं आ पाए। तो हम लोग पहले बस स्टॉप पे आके बस का देखे कि बस है या नहीं तो बस नहीं थी, आने के लिए टाइम था तो फिर हम लोगों ने डायरेक्ट टैक्सी करी। बस स्टॉप से ही टैक्सी हम लोग को मिल गई। और यहाँ पर हम लोग जब जितनी बार भी गए, उतनी बार हम लोग को टैक्सी के लिए प्रॉब्लम ही हुई है, क्योंकि टैक्सी जल्दी मिलती नहीं है यहाँ पे। हम लोगों को तो नहीं मिली और किसी को मिलती होगी तो पता नहीं, पर हम लोगों को नहीं मिली। तो हम लोग अभी यहाँ पहुँचे, ये Mapro Garden के बाहर का है, इस तरह से दिखता है ये। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अंदर। और अशना की तो हर जगह मस्ती चालू ही रहती है। तो ये बोलती मैं वापस से ऊपर से चढ़ के नीचे उतरूँगी, तुम मेरा वीडियो बनाओ। इसको बड़ा वीडियो में आने का बहुत शौक़ है। तो अभी हम लोग जाएंगे पहले जहाँ पर सारे जूस मिलते हैं वो जगह पे जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर फूल कितना खूबसूरत है, ये जगह भी बहुत खूबसूरत है। तो जो नहीं आया होगा मैं उसके लिए बता रही हूँ, जो देखा उसको तो पता ही होगा। और यहाँ पर फाफड़े बनते हैं, तो ये उसकी फैक्ट्री है। तो यहाँ पर टेस्ट करने के लिए भी मिलता है, जिसको अगर ख़रीदना है तो जैसा वो लोग टेस्ट करने के लिए देते हैं थोड़ा। और ऐसा नहीं है कि मतलब जिसको ख़रीदना है वही टेस्ट करे, जो नहीं भी ख़रीदता है बस टेस्ट करने के लिए ले सकता है थोड़ा सा। तो यहाँ पर हर चीज़ के लिए टेस्ट करने के लिए रखे थे लोग ने, जैसे जूस है तो जो भी पसंद है आपको जूस, वो जूस के लिए आपको टेस्ट करने के लिए थोड़ा सा मिलेगा। चॉकलेट है तो चॉकलेट आप यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं, अगर पसंद आई तो ख़रीदो। तो हम लोगों ने तो एक चॉकलेट ख़रीदी थी, दो चॉकलेट ख़रीदी थी हम लोगों ने, और फाफड़े के एक बॉक्स लिए थे जो अब्दुल रहमान को पसंद आया था वो वाला। और यहाँ पर स्ट्रॉबेरी का टैटू बना रहे थे बच्चे लोग, तो मैं बोली आप लोगों को ये भी दिखा दूँ। ये ब्रेड की यहाँ पर फैक्ट्री भी है अंदर, तो जिसको बड़ा वाला ब्रेड लेना है वो यहाँ से ब्रेड मतलब ले सकता है। जो यहाँ के लोग हैं वो लोग लेते हैं ब्रेड, जो घूमने आते हैं वो भी लेते हैं। और रचना आपको जगह जगह थोड़ा थोड़ा रोती हुई दिखेगी। तो यहाँ पर ये पीछे साइड गांव है जहाँ पर हम लोग Mapro Garden में खाना खाना खाने के लिए बैठ रहे थे, वहाँ पर ये पीछे साइड यहाँ पर गांव है। तो यहाँ पर स्ट्रॉबेरी का पूरा फार्म है। और हम लोगों को भूख लगी तो हम लोगों ने सैंडविच, दो सैंडविच हम लोगों ने ऑर्डर की और सैंडविच वो बहुत बड़ी बड़ी थी, जो ब्रेड दिखाई थी आपको, उसी ब्रेड की सैंडविच थी वो। तो हम लोग ने दो प्लेट सैंडविच मंगाए और एक हम लोगों ने पिज़्ज़ा मंगाए। पिज़्ज़ा कुछ ख़ास तो था नहीं, लेकिन ठीक था। अब भूख लगी तो खाने के लिए ठीक है। सिर्फ़ उसमें चीज़ डाला हुआ था और कुछ भी नहीं था उसमें। तो हम लोगों ने वही बस Mapro Garden के सब चीज़ें इंजॉय करे, बहुत अच्छा लगा हम लोगों को। तो बस मैं आप लोगों से इसलिए शेयर कर रही हूँ कि हम लोग यहाँ गए थे घूमने और ये बहुत ही अच्छी जगह है। ये महाबलेश्वर से आधे घंटे पहले आता है ये। और फिर हस्बैंड ने बाद में आइसक्रीम लेकर आए। अशना को छोटे उसमें चाहिए थी, इसके लिए अशना ने अपना अलग से लेकर आई और इसको मैंने टी शर्ट के ऊपर वापस एक और एक टी शर्ट पहना दी। और ये आप लोगों को हाई कर रही है, इसका नाम नीलो है। तो वहाँ बारिश शुरू हो गई थी, हम लोगों को महाबलेश्वर भी जाना था, पर बारिश शुरू हो गई थी, इस वजह से हम लोग महाबलेश्वर नहीं जा पाए। हम लोग वहाँ से घर के लिए निकलने लगे और बच्चों को ठंडी बहुत ही ज़्यादा लग रही थी, क्योंकि मौसम एकदम चेंज हो गया था अचानक से। कि जैसा मैंने आप लोगों को पहले की वीडियो में बोली हूँ कि वहाँ पर बारिश, हर दिन बारिश हो रही थी। तो उस दिन भी बारिश होने लगी जब हम लोग गए और अशना अलग अलग पोज दे दे के फ़ोटोज़ निकाल रही हैं यहाँ पर। बस ये सब हम लोगों ने Mapro Garden में ये सब चीज़ें देखी। यहाँ फनस का झाड़ लगा हुआ था और ये जो आप देख रहे हैं, ये चाय का एक लिक्विड है। इसको सिर्फ एक बूंद डालेंगे ना तो चाय बहुत मसाला चाय बोलते हैं ना, वो चाय बन जाती है, सिर्फ एक बूंद इसका काफ़ी है। तो हम लोग ने वो टेस्ट कर रहे थे कि कैसा, क्योंकि हस्बैंड को चाहिए था। तो इंशाल्लाह मैं कभी चाय बनाई इसकी तो मैं आपको इसकी वीडियो, शॉर्ट वीडियो में बताऊंगी ज़रूर। तो हम लोग वहाँ से Mapro Garden से बाहर निकले तो बच्चे ज़िद करने लगे कि हम लोग को गेम खेलने जाना है। बोले चलो बच्चों को एक एक गेम तो भी वहाँ पर खिलाते। तो बच्चों ने पहले अब्दुल रहमान को ये इस पे बैठना था, अब इसको क्या बोलते मुझे नहीं मालूम, पर अब्दुल रहमान को इसमें बैठना था और भूत की मूवी देखनी थी। इसके लिए अब्दुल रहमान ने भूत की मूवी देखा। हम लोग बहुत ज़्यादा मज़े करे इसमें। यहाँ पर अशना के अब्बू जी बना रहे हैं इन लोग के वीडियोस और मैं इन लोग के वीडियो बना रही हूँ। अशना ने बोली मुझे कार में बैठना है, तो उसकी पसंद की कार हम लोग ने लिए और उसमें हम लोग ने उसको बिठाए। तो अशना ने कार को एंजॉय की। और मेरे वीडियो बनाने में, बोलने में कुछ मिस्टेक हो रहा होगा तो उसके लिए सॉरी, मुझे जैसा आता है मैं वैसा बोलती हूँ।
मैं कोई एकदम प्रोफेशनल व्लॉगर तो नहीं हूँ कि एकदम अच्छे से व्लॉगिंग के हिसाब से बोलूँ। जो मुझे आता है मैं उस हिसाब से बोल रही हूँ आप लोगों को। तो अशना का भी हो गया था, अशना को बाहर तक के लेके गए थे वो कार में। अशना का हो गया, उसके बाद हम लोग वहाँ से निकलने लगे तो इन लोग का यहाँ पर ज़िद चालू थी। ये अब्दुल रहमान देखियो कैसा रो रहा है और बार बार बोल रहा है मुझे और भी गेम खेलना है। मेरी अशना बहुत अच्छी है, बिल्कुल सताती नहीं है, एक गेम में खुश हो गई। तो अशना को कुछ बोलने नहीं आ रहा था तो उसने गाजर को गाजर का हलवा बना दी। और स्ट्रॉबेरी अभी सीज़न नहीं है तो इस वजह से स्ट्रॉबेरी बहुत महँगी थी। तो इसलिए हम लोग अभी भी हम लोगों को टैक्सी नहीं मिल रही है। तो हम लोग वहाँ टैक्सी ढूंढ क्योंकि वहाँ टैक्सी बहुत सारी थी, लेकिन वो टैक्सी सब पहले से बुक थी, इसलिए हम लोगों को टैक्सी नहीं मिल रही थी। तो हम लोग बहुत टाइम तक के वहाँ पर खड़े रहे, बाद में हम लोग को टैक्सी मिली। एक तो वो टैक्सी वाले को भी वही जगह जाना था, इसलिए उसने हाँ बोला और फिर हम लोग टैक्सी में बैठ गए। तो आपको मेरे सारे व्लॉग कैसे लगे? थोड़ा व्लॉग आने में लेट हो गया है इसके लिए, क्योंकि वहाँ पर बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं था। एक एक वीडियो अपलोड होने के लिए आठ आठ घंटे दस दस घंटे चले जाते थे और फ़ोन भी एकदम गर्म हो जाता था, तो इस वजह से वीडियो वहाँ पर मैं अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो इसलिए मैं घर पे आने के बाद दो वीडियो, दो तीन वीडियो जो थे मेरे, मैं वो घर पे आने के बाद उसको अपलोड कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर दस पंद्रह मिनट में ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटे में ज़्यादा बड़ी वीडियो रही तो आधा घंटा लगता, नहीं तो पंद्रह बीस मिनट में वीडियो अपलोड हो जाती है। तो बस यही हम लोग घर के लिए निकले, वो बस स्टॉप पे आके टैक्सी यहाँ पर हमारी रुकी, हम लोग बस स्टॉप पे उतर गए। फिर उसके बाद हम लोग जा रहे थे बस की टिकट देखने के लिए, क्योंकि हम लोग को बस बुक करने की थी, टिकट बुक करने की थी हम लोग को। तो इस वजह से हम लोग सब पता कर रहे थे कि कहाँ पर सही से मिल जाएगी, क्योंकि टिकट भी नहीं मिल रही थी। सैटरडे संडे वहाँ पर फुल रहता है, इसलिए टिकट बहुत ज़्यादा महँगी थी, तो इसलिए हम लोग देख रहे थे वहाँ पे। उसके बाद हम लोग घर के लिए निकल गए। टिकट हम लोग की नहीं हुई थी, हम लोग बाद में फिर चाचा के साथ आके बुक करें टिकट को। तो यहाँ आपकी ये फ़िश मार्केट है, ये सब्ज़ी मार्केट है, यहाँ सब एक साथ आपको सब मिल जाएगा। सिर्फ मटन नहीं मिलता है यहाँ पे, नहीं तो चिकन, फ़िश और सब्ज़ी सब मिल जाती है। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो ज़रूर बताइए। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर बोलने में कुछ मिस्टेक होगी तो इग्नोर करें। हम लोग घर पे आने के बाद वापस टेबल लैंड चले गए थे। वहाँ से आने के टाइम पे हम लोग ऐसा टेंपू में बैठकर नीचे आए हम लोग। तो कैसी लगी आपको वीडियो ज़रूर बताइए। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।